वेलकम टू दिया शेमा शो बहारत में क्रिकेट बस एक खेल बर नहीं है बलकि एक धर्म के जैसे है जब भी मेंज इन ब्लू इंडियन टीम मैच जीती या हारती है तो क्रोडों लोग एक साथ खुशी या दुख मनाते हैं क्रिकेट मैच देखने का मचा तो दुगना तब हो गया था जब BCCI ने 2007 में 2020 फॉर्माट में इंडियन प्रीमियम लीग के शुरुवात की दुनिया के बेस्ट बैट्समेन और बॉलर्स जब एक दूसरे के साथ कमपीट करते हैं वो भी लिमिटेड ओवर्स के मैच में तो कौन इस रोमाच को मिस्स करना चाहेगा अब से ठीक 16 दिन बाद IPL का 13 सीजन 29 मार्स से शुरू होने के लिए प्लांड है लेकिन कोरोना वाइरिस के कहर के चलते क्या इस बार IPL माचेस हो पाएंगे BCCI इसी बात पे अड़ी हुई है कैसे ना कैसे करके IPL माचेस करवाएं जाएं वहीं सरकार की मुसिबत बढ़ती जा रही है जैसे जैसे दिन भर दिन कोरोना के कनफर्म केस भारत में बढ़ते जा रहे हैं आपकी जानकारी के लिए बता दू BCCI ने बताया इंडिया और साउथ ऐफरीका की वन डे सीरीज का दूसरा और तीसरा दिन स्टेडियम के बंद दर्वाजों के बीच होगा इसका मतलब बिना दर्शकों के होगा सवाल ये उठता है अगर BCCI इस वन डे सीरीज का डिसिजन ले सकती है तो IPL को लेकर इतनी असमंजस में क्यूं है शायद क्यूंकि फिलहाल अनुमान है कि आने वाले कुछ दिनों में भारत में कोरोना वारिस के केसिस में वृद्धी ही होगी इसको काबू करने में अभी समय लगेगा इस वीडियो में बताऊंगी वो सभी कारण जिनसे ये कहना कि IPL कैंसल ही होगे आतीश योक्ती नहीं होगी आगे बंडे से पहले प्लीज प्लीज मिरे चानल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार दिखाएं और आपने ध्यान दिया होगा तो अब चानल का नाम The Ashima Show हो गया है इस पे ट्रस्टेड और रिलाइबल इंफरमेशन मैं आपके लिए लगातार लाती रहोंगी प्लीज सपोर्ट मी सबसे पहला और सबसे स्ट्रॉंग वीजन कोरणा से बचने के लिए भारत ने अपने आपको कॉरेंटीन कर लिया है जी हाँ इसका मतलब ये कि भारत सरकार ने दुनिया के सभी वीजास 15 एपरिल तक कैंसल कर दिये हैं आईपेल के सीजन में बाहर की कंट्रीज के 60 खिलाडी भी भाग लेंगे अगर फॉरेंट प्लेयर्स को वीजा ही नहीं मिलेगा तो मैचेस होंगे कैसे बात बस इतनी सी नहीं है क्योंकि कोरणा वाइरस इस दुनिया के 127 देशों तक फैल चुका है तो इस रहस में वाइरस के चलते सभी प्लेयर्स भी पार्टिसिपेट करने से कत्राएंगे इस बात को मध्य नजर रखते हुए कोरणा को रोकने का सबसे पहला कदम यही है कि जिस दर्वाजे से कोरणा भारत में घुस रहा है उस दर्वाजे को ही बंद कर दिया जाए अब देख लेते हैं कि इसकी उपर BCCI का क्या कहना है कोरणा वाइरस के डर के बीच BCCI के सामने IPL का आयोजन करना बड़ी चुनोती बन रहा है हाला कि BCCI चीफ सौरफ गांगुली ने हाली में एक प्रेस कॉन्फरेंस में कहा कि IPL अपने तह समय पर ही होंगे उन्होंने ये भी कहा कि खिलाडियों और फैन्स की सुरक्षा का पूरा खयाल रखा जाएगा इसके बारे में डॉक्टर से अभी राय ली जा रही है BCCI सोर्सिस का ये भी कहना है कि अगर जुरुएक पड़ी तो मैचिस को रद किया जा सकता है लेकिन तारीकों को बदला नहीं जा सकता क्योंकि वे अंतराष्ट्रे कलेंडर के अनुसार योजना बद है अब देख लेते हैं कि सरकार का क्या कहना है सरकार का नाम लिया जाए तो केंद्र और राजसरकारों दोनों के रुख बड़े साफ है केरल, हरियाना और दिल्ली समेथ सभी स्टेट्स में हेल्थ एमर्जनसी पहले से ही डिकलेर हुई है मास गैदरिंग पे रोक लगाई हुई है स्कूल, कॉलेज़ और सिनेमा घर सब बंद की हुए है वहीं केंद्र सरकार के खेल मंतरी किरन रिजीजू ने साफ कहा है कि लोगों के स्वास्त को खत्रे में नहीं डाला जा सकता उन्होंने IPL कैंसल होंगे या नहीं इस पर कोई क्लियर जवाब नहीं दिया लेकिन उन्होंने साफ कर दिया कि देश में होने वाले सभी अंतराष्ट्रे खेलों को फिलहाल के लिए स्थगित कर दिया गया है लेकिन दूसरी तरफ IPL फ्रेंचाइजी अलग-अलग तरह के प्रमोशनल वीडियो जारी कर रहे हैं टीवी पर एड्स चल रहे हैं जो इशारा करते हैं कि BCCI तो कुछ और ही चारा है तो क्या आप खाली स्टेडियम में होंगे IPL? इस महामारी के वक्त दुनिया भर के बड़े-बड़े मैचेस खाली स्टेडियम में ही खेले जा रहे हैं लेकिन IPL को लेकर कुछ साफ नहीं है 40-50 जार लोग इस मैच को देखने आते हैं और सीट्स स्टेडियम में इतनी तंग होती है कि दर्शक बिल्कुल कंदे से कंदा मिला कर बैठते हैं तो सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन ना होने के कारण वाइरस के संक्रमन का बहुत बड़ा खत्रा है इसको देखते हुए यही लग रहा है कि अगर IPL बिना दर्शकों के स्टेडियम के बन दर्वाजे के बीच हो और लोग अपने घरों में बैठ कर मैचों को मज़े से देखें तो अच्छा है ताकि कोर्ना वारस और ना फैल सके और लोग सुरक्षित रहें अब बात कर लेते हैं जिसकी सबको चिंता है अगर IPL कैंजल होंगे तो क्या स्टेक पर है बीसी सी आई के लिए IPL को स्थगित करना या रध करना आसान निर्ने नहीं होगा IPL क्रिकेट का सबसे रोमांचक टूर्नामेंट है अगर इस बार IPL रध हो जाता है तो प्लेयर्स, बीसी सी आई, स्पॉंसर्स, ब्रोडकास्टर्स और खेल प्रेमियों के लिए बहुत भारी नुकसान होगा क्योंकि सभी तयारिया लगबग हो चुकी है, ये टूर्नमेंट बीसी सी आई के साथ साथ आठ फ्रेंचाइजी के लिए एक बहुत बड़ी धन राशी भी मोहिया करवाता है 2017 में स्टार इंडिया ने IPL के लिए ब्रोडकास्टिंग राइट्स 2.5 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स याने की 18,000 करोड रुपे में खरीदा था 2020 के लिए पहले से ही BCCI ने ब्रोडकास्टर से पैसे लेकर अपने जेब में डाल ली है Sponsors ने पहले से ही promotional events पर खर्चा करना शुरू कर दिया है उन्हें भारी नुकसान होगा साथ ये भारत में बड़ी employment भी generate करता है Corona का IPL पर suspense 14 तारिक तक बना रहेगा बस एक और दिन कंदजार है फिर IPL governing council की बैठक में decision ले लिया जाएगा कि IPL इस बार cancel होंगे या फिर बिना दर्शेकों के खाली stadium में खेले जाएंगे उमीद करती हूँ latest updates पाने के लिए आपने मेरे चानल दर आर्शी मार्शो को subscribe कर लिया होगा और इतना सारा प्यार देने के लिए धन्यवाद